खबरों के निश्पक्ष विश्लेशन के लिए सब्सक्राइब करें जन्तन्तर टीवी एड प्रेस दा बेल आइकन नेवर मिस एनी अपडेट भवश्यवान की है deeply, हम आपको जलभराव की चार तस्वीरे दिखा रहे हैं पहले तस्वीर देखे नई दिल्ली रेलवे स्टेशन की है, जहा पर पानी के बीश से वहर निकल रही है दूसरी तस्वीर करनाट पाल्स की है, जहाँ पर बारिश की वज़े से सननाटा है तीसरी तस्वीर द्वारिका की है जहां पर बारिश की वज़ से जल भराव की स्थिती बन गई चौती तस्वीर नौर्थ और सौथ ब्लॉक की है जहां पर बारिश की वज़ से जल भराव के हालाद बने हुए है जल भराव से लोगों को काफी परिशानी का सामना करना पड़ा है जगा जगा जाम की स्तिती बनी हुई जिसके बाद लोग काफी परिशान होते हुए नजर आए तो मौसम का मिझास बदला है बारश हुई है जिसके बाद जल भराव के स्तिती कई जगों पर ट्राफिक जाम आप देख रहे हैं वाहनों की लंबिक अतारे लग गए जिसके बाद लोग काफी परिशान होते हुए नज़र आए राधानी दिल्ली में आज पूरे दिन बारिश की संभावना मौसम विभा की तरफ से जताए गई है दिल्ली एंसियार के लोगों की गुरुवार की शिर्वात बारिश के साथ हुई है सुभा दिल्ली के साथ एंसियार के शहरों में बारिश हुई जिससे उमस गायब है मौसम सुहाना हो गया है बादल चाय हुए है और दिन भर रुक रुक कर कहीं तेज तो कहीं हलकी बारिश की संभावना चताए गई है भारते मौसम विज्ञान विभा की माने तो आज दिन भर बादल चाय रहेंगे कहीं कहीं भारी बारिश होने के आसार है इसे देखते हुए औरेंज अलर्ट जारी किया गया है गुरवार सुभा बादल काफी चाय रहे और अभी भी दिन भर बादल चाय रहने की संभावना है बारिश होने से लोगों ने राहत की सांस ली है नई दिल्ली रेल्वे स्टेशन द्वारिका में जल भराव के हालात दिखाए दिये पहले से अलर्ट पुलिस ने जल भराव वाली जगों पर बैरिकेटिंग्स लगा कर उन रास्तों को बंद किया मिंचो रोड और दिली के कई जगों पर बारिश की वज़े से जल भराव के हालात बन गए साउथ ब्लॉक में जल भराव की वज़े से लोगों को काफी परिशानी होई तो बारिश से राहत जरूर मिली है लेकिन जल भराव से आफ़र पैदा होई